कि आप समी सब्सक्राइब अच्छी तरह से हैं और अपना ध्यान आपको गिल्कुल रखने अच्छी तरह से हैं और आज क्लास स्टार्ट करने से पहले हम प्रेयर कर लेते हैं कि अच्छी हमें देना दाता मन का इश्वास कंजोर होना हम चलेने एक रस्ते पे हमसे बूर कर दी कोई भूल होना इतनी शक्ती हमें देना दाता मन का विश्वास कंजोर होना तूर्य अज्ञान के हो अधेरे तू हम इंग्यान की राशनी दे हर गुराई किसी का किसी से, आव नावन में बदले के हो ना, अंचली निक रस्ते में हमसे, किसी से, आव ना, उक्किन के हम हमें देन, आता, आव ना, उक्के बिश्वार से गंचो, आव ना, ओ क्या श्तुर्डेन्स, क्लास टार्ट करें आचकी, तो पू को ओपर करें दिधा, बिटा, कौन सा पे हैं, पे नमबर है, थर्टीटू, और टॉपिक क्या है Mr. Snowman यहां पर यह Snowman दिया हुआ है इसमें हम कलरिंग भी करेंगे और कॉर्टन पेस्ट भी करेंगे ठीक है? स्टार्ट करें इस पेज में आज हम काम करने वाले हैं बेटा ओपन कर लिजे सभी पेज नंबर है 32 और टॉपिक है Mr. Snowman ओके तो हमारे Mr. Snowman देखे पैजानते हैं मिटा आप सभी बच्चे Snowman तो आपको बहुत अच्छी तरह से पता है Christmas celebrate जब करते हैं तो Christmas tree के साथ decorate करने के लिए Christmas tree को चोटे चोटे कई तरह के Snowman लगा उसमें हैंक करते हैं कभी बड़े भी बनाते हैं Christmas tree के साथ रखते हैं और या फिर आप अगर स्नो वगेरा में जाते हैं या कहीं पहाड़ों पर कभी गए हैं तो इस तरह से Snowman बना कर आपने भी enjoy किया होगा है ना बटा तो चलिए आज जो हमारा Snowman है इसमें हम काम करते हैं topic है हमारा Mr. Snowman और साथ में क्या दिया है बटा Cotton pasting तो पहले हम इसमें बटा अपने page में सारी coloring करेंगे और जब हमारी coloring का सारा part complete हो जाएगा तो उसके बाद हम Snowman में यहाँ पर और यहाँ पर cotton paste करेंगे colors कौन कौन से चाहिए हैं बटा देखिए red चाहिए हमें green चाहिए है tree के लिए यहाँ orange चाहिए है green के दोनों shade ले लिए blue चाहिए हमें इसकी body में यहाँ करने के लिए और black चाहिए है इसकी यह जो hat है इसमें करने के लिए तो यह सारे colors हैं आप और निकाल लीजिए सारे colors और फिर हम coloring करते हैं सबसे पहले बेटा जिसका scarf है उसमें हम red color करेंगे यह देखिए इस तरह से एक side से आप करना start कर दीजिए color यह सारा scarf हमारा इस color में होगा और और बाकी colors भी हम थोड़े थोड़े लगा लेते हैं कौन-कौन से हैं इस तरह से आप करके और इस सारे scarf को अच्छी तरह से color करेंगे अब है हमारा इसमें hat में लेते हैं हम कौन सा है black color यह वाला जो color है यह hat में आएगा और hat में जो यह बीच वाला part है यह orange लेना है यह जो है इसे हम orange color से करेंगे ठीक है इसे सारा आप फिल कर लीजिए orange के साथ और green जो है उसे हम यहां करते हैं अपने इस Christmas tree में आप green लेंगे और साथ साथ green क्या दूसरा shade भी ले सकते हैं ताकि थोड़ा dark और थोड़ा light इसमें effect आए अभी मैं आपको बताते हूं कि dark हम कैसे यूज़ करेंगे पहले आप एक शेड कर लीजे light green से इसी तरह से आप इन सब में करेंगे और जो dark green लिया है हमने उसको कैसे यूज़ करना है उसको बिटा यह जो ऐसे बना हुए ना कर्व जो इसके दिये हुए है इसे ट्री के उसको हम थोड़ा और अच्छा highlight दिखाने के लिए यहां पर दूसरे color का green हम यूज़ कर सकते हैं मतलब दूसरा green यूज़ कर सकते हैं अगर dark और light हम यूज़ करें तो two shade आ जाएंगे हमारे इस तरह ट्री में तो इस तरह से भी आप इसे कर सकते हैं यह देखिए इस तरह से यह हो गया न तो यह shaded हो गया थोड़ा सा हमारा तो अच्छा लग रहा है और तो इसी तरह से आप इन सब को भी कर लेंगे और नीचे जो यह है इसका trunk दिया है ट्री का इन ट्री इसको भी इसी तरह सेम पैट कोन कलर से करेंगे इसको कर लिए जी इस कलर से पूरा अब जो ब्लू कलर है वह कहां आएगा एक तो इसके फेस में आएगा बिल्कुल हलका हलका करना है अपने फेस में वैसे तो यह स्नो मैन है तो वाइट ही होता है लेकिन थोड़ा सा एक शेड हम इसमें ब्लू का दे रह भी ब्लू को बिल्कुल हलके हलके हाथ से चलाएंगे तो इस सारे में आप कर लेंगे और यहां पर भी हम ब्लू कलर लेंगे स्नो दिखाने ने यहां भी तो यहां पर भी इस तरह से जैसे यहां पर हलकी हलकी लाइन्स और करके थोड़ा से हमें ऐसे स्नो दिखाने हैं और भी लाइट ब्लू आप इसमें कर सकते हैं थोड़ा और लाइट जो होता है जो sky blue आपका होता है वो भी आप अपने snow में कर सकते हैं तो इस तरह से ये सारे जो color है इनको पहले आप complete करिए उसके बाद फिर हम इसमें pasting करेंगे तो बेटा अभी आपने ये सारी coloring सभी बच्चों ने कर ली इसी तरह से तो coloring जब हमारी हो जाएगी बेटा उसके बाद हम यहाँ पर जो अपना snow में है इसमें हम cotton paste करेंगे इस तरह से आप cotton ले लीजिए बेटा और फेवी कॉल यहाँ पर लगाईए सबसे पहले हम face में इसके लगाते हैं बहुत जादा नहीं लगानी है आइस का ध्यान रखते हुए आइस को हमने cover नहीं करना है स्रिफ यह जहां जहां पर थोड़ा थोड़ा blue blue किया है न हमने color वहीं पर लगाएंगे और अगर cotton आप नहीं पेस्ट करना चाहते तो स्रिफ coloring से भी आपका snowman complete हो सकते हैं तो आप स्रिफ coloring कर लीजिए उसमें अगर आपने cotton पेस्ट नहीं करना है यह नहीं है आपके पास cotton तो यह देखिए इस तरह से आराम आराम से फेस ज्यादा cover नहीं करना है हमने आखें नहीं ढगनी चाहिए उसकी आपके snowman की यह देखिए इस तरह से फेस में लगाई है थोड़ा थोड़ा और इसी तरह से हम यहां नीचे भी लगा लेंगे इसकी पूरी बॉड़ी में यह देखिए बैटा इस तरह से जो हमारी कॉड़न है पूरी हम अच्छी तरह से यहां पर ऐसे पेस कर लेंगे और यह अब हमारा जो स्नो मैन है यह बिल्कुल सुन्दर सा यहां पर रेडी हो गया है और उसके बाद आप चाहें तो इसको और हाइलाइट करने के लिए जैसे यह आईस हैं इसकी आईस को थोड़ा-थोड़ा हम और अच्छे से डाक कर देते और नोस भी जो यहां पर दिखाई है इस कि उसे भी आप ऐसे डाक कर दीजिए थोड़ी से लिपसे हैं इसके रैट बने हुए नहीं आप तो उसके आप ब्लैक से थोड़ी सी आउटलाइन कर देंगे तो वह बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा तो इसी तरह से आप भी करेंगे इस पेज को को चलिए सबी बिचे अपना इस काम को करिए बिचा और उपर डेट ना इस पेज में आपने और पिर अधली क्लासे दिखेंगे बिचाई ओके बाई